Hello everyone, welcome to our channel K V N B S and C B S E. जैसा कि आप सभी को पता है, केंद्रीय विद्यालय के कक्षा एक के एडमिशन के फॉर्म आने वाले हैं और सत्ताईस से वो फॉर्म भरे जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय में हो जाए तो आपको ध्यान से इस वीडियो को देखना है, क्योंकि इसमें कुछ जो important पॉइंट्स दिए गए हैं जो एक एडमिशन फॉर्म को भरने से पहले आपको ध्यान में रखना है, उसके बारे में ये वीडियो है, जिससे कि आप आसानी से उस फॉर्म को भर पाएँ और अच्छे से वो फॉर्म फिल हो जाए। तो चलिए देख लेते हैं कुछ दिशा निर्देश जो केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा जारी किए गए हैं इस साल के लिए। तो ये पहले पॉइंट में ये दिया गया है 2023-24 के लिए कक्षा प्रथम के जो ऑनलाइन पंजीकरण से रिलेटेड जो दिशा निर्देश हैं ये इस साल के लिए हैं। तो देखते हैं, कृपया यहाँ पर उपलब्ध kvs के प्रवेश नियमों, विनियमों और दिशा निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़कर इनसे भलीभांति परिचित हो जाएं। अगला है, आपको सलाह दी जाती है कि एक बच्चे के लिए एक ही विद्यालय में कई आवेदन जमा ना करें। अगर आप एक विद्यालय में एक से ज़्यादा आवेदन करते हैं तो केंद्रीय विद्यालय में एक ही बच्चे के लिए पं, कई पंजीकरण फॉर्म जमा किए जाते हैं तो केवल अंतिम पंजीकरण फॉर्म स्वीकार किया जाएगा। मान लिया आपने रजिस्ट्रेशन दो फॉर्म कर दिया तो लास्ट वाला जो फॉर्म होगा उसको ही माना जाएगा। तो ध्यान से करेंगे। डबल शिफ्ट केंद्रीय विद्यालय में प्रत्येक शिफ्ट को प्रवेश के उद्देश्य के लिए अलग-अलग विद्यालय के रूप में माना जाता है। मान लिया एक विद्यालय है, उसमें दो शिफ्ट चल रही हैं, एक फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट, तो उसको दो विद्यालय माना जाएगा। आप उसके लिए फर्स्ट शिफ्ट को एक विद्यालय और दूसरी शिफ्ट को दूसरा विद्यालय माना जाएगा। इस तरह से फॉर्म में फिल करेंगे। अब देख लेते हैं कुछ, अगर आप फॉर्म भरने जा रहे हैं तो कुछ जो चीज़ें important चीज़ें हैं उनको अपने साथ ज़रूर रख लें, जिससे कि आपको आसानी से फॉर्म भरा जा सके। तो ये देख लीजिए, पहला है भारतीय सिम कार्ड वाला एक मान्य मोबाइल नंबर। तो आप जब भी फॉर्म भरने जाएं आपके पास एक मोबाइल नंबर हो जिसका, जिसमें एक ओटीपी भी आएगा, इसलिए मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए और मोबाइल होना चाहिए और मोबाइल नंबर आपका भारतीय सिम कार्ड वाला हो। दूसरा है एक वैध ईमेल आईडी, यानी कि एक ईमेल आईडी हो, जैसे कि जब जैसे नंबर डाला जाएगा वैसे एक ईमेल आईडी भी डाली जाएगी, तो आपके पास एक नंबर, फ़ोन नंबर होना चाहिए और एक ईमेल आईडी होना चाहिए। प्रवेश के इच्छुक बच्चे का एक डिजिटल फोटोग्राफ, तो एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होता है डिजिटल फोटोग्राफ, यानी कि आपका जैसे फ़ोटो कैमरे में कैमरे में खींचते हैं तो फ़ोन में फ़ोटो होना चाहिए या फ़ोटो का स्कैन, या आपका पास कोई फ़ोटो हो उसको स्कैन करा सकते हैं। अब बात आती है जो फ़ोटो है उसका साइज कैसा होना चाहिए, तो उसका जो अधिकतम साइज होता है दो सौ छप्पन के बी का होना चाहिए और जो फॉर्मेट है कौन सा, जेपीजी फाइल होना चाहिए। तो आप जहाँ भी आकर अपने फ़ोन से भर रहे हैं, अपने लैपटॉप से भर रहे हैं, तो ये फॉर्मेट आपको चाहिए होगा। बाकी अगर नहीं कर पा रहे हैं तो जब भी जहाँ भी साइबर कैफ़े पे जाएंगे वो इसको आपको फ़ोटो को बना देंगे इस फाइल फॉर्मेट में। अगला है बच्चे के जन्म प्रमाण पत्र का स्कैन, यानी कि एक जो जन्म प्रमाण पत्र तो चाहिए होगा, तो जो जन्म प्रमाण पत्र है उसका उसको स्कैन करके उसको तुरंत अपलोड करना होगा। और उसकी भी फाइल क्या होनी चाहिए, जेपीजी होना, जेपीईजी होना चाहिए या पीडीएफ फाइल होनी चाहिए। और उसका जो अधिकतम जो फाइल कितनी बड़ी होनी चाहिए, अधिकतम पाँच सौ छप्पन के बी से ज़्यादा ना होना चाहिए। अगला है सरकार द्वारा जारी E W S B P L प्रमाण पत्र का विवरण यदि आप आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, गरीबी रेखा से के नीचे हैं, वर्ग के अंतर्गत आवेदन कर रहे हैं, तो ये इसका एक सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। तो ये बात हो गई जो कुछ चीज़ें हैं जो important चीज़ें हैं आपको जब भी फॉर्म भरने के लिए बैठें ये सारी चीज़ें आपको अपने साथ लेके बैठें, जिससे कि आपको फॉर्म भरने के टाइम इधर उधर भागना ना पड़े, क्योंकि फॉर्म काफ़ी बड़े लेवल पर बड़े भरे जाते हैं तो इसमें टाइम तो लगेगा ही, साथ ही वेबसाइट की हो सकता है स्टार्टिंग में दिक्कत आए, ठीक है। तो आप अगर बात सारी चीज़ें लेके बैठेंगे तो आपका फॉर्म जल्दी से जल्दी भर जाएगा और आपका आपको उसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अब आगे देखते हैं आगे की प्रक्रिया में क्या है। आवेदन को पॉइंट नंबर चार, आवेदन पत्र को सुचारू रूप से, ये तो हमने देख ही लिया है। इसके बाद आके है, इसमें एक पॉइंट और है, माता पिता के स्थानांतरण का विवरण जिनकी सेवा श्रेणी यदि लागू है का आवेदन पत्र में उपयोग किया जाना है। अगर कोई ट्रांसफरेबल पेरेंट है तो उसका स्थानांतरण का विवरण का भी एक आपके पास प्रमाण होना चाहिए। चलिए ये तो हो गया। इसके बाद हम पॉइंट पाँच पर आते हैं। इसमें क्या है, आवेदन पत्र जमा करने में दो मुख्य चरण हैं शामिल हैं। तो देख लेते हैं वो दो चरण कौन से हैं। सबसे पहला ए, पोर्टल पर पंजीकरण करना। सफल पंजीकरण पर आपको एक यूनिक लॉगिन कोड प्राप्त होगा। कृपया अपने यूनिक कोड लॉगिन कोड को ध्यानपूर्वक लिख लें। जब भी आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो रजिस्ट्रेशन जब आपका पूरी तरह से हो जाएगा तब आपको एक लॉगिन कोड मिलेगा। जैसे कि लॉगिन आईडी होती है वैसे ही एक कोड मिलेगा, उसको आपको ध्यान से अच्छे से प्रिंट करके रख लीजिए या कहीं पर लिख के रख लीजिए। फिर आता है पाँच में ही पॉइंट बी, आवेदन भरना और जमा करना। पंजीकरण के बाद प्राप्त लॉगिन कोड का उपयोग लॉगिन करने एवं ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए किया जाएगा। जैसे ही आपको लॉगिन कोड मिल गया तो इसको आप दोबारा लॉगिन करके उस कोड को डालकर फिर से आप उसको ओपन करेंगे और अपना जो पत्र है, ऑनलाइन आवेदन है, उसको भर पाएंगे। आप भारत में स्थित तीन अलग-अलग विद्यालयों के चयन बिना प्राथमिकता दिए कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर एक क्वेश्चन उठता है कि आप कितनी जगह अप्लाई कर सकते हैं, कितने स्कूल में अप्लाई कर सकते हैं। तो आप मैक्सिमम तीन स्कूलों में अप्लाई कर सकते हैं। उसमें भी बोला गया है अगर दो शिफ्ट का स्कूल है, मान लिया एक ही स्कूल में दो शिफ्ट हैं, वन एंड टू, तो दो स्कूल तो आपके ये हो गए, तीसरा किसी और जगह पर आप कर सकते हैं। तो तीन जगह आप तीन स्कूल में अप्लाई कर सकते हैं। उसके आगे आवेदन पत्र भरने के बाद इसमें सबमिट एप्लीकेशन बटन पर क्लिक करके जमा करना होगा। अगर आपने जब भी आप फॉर्म भरने भर रहे हैं उसमें सबमिट एप्लीकेशन का फॉर्म अगर नहीं प्रेस किया है तब तक आपका जो फॉर्म है वो सबमिट नहीं होगा और आपका फॉर्म पूरा नहीं भर पाएगा। तो ध्यानपूर्वक इसको देख लें, जब भी सबमिशन का सबमिट का बटन आए उसको ज़रूर क्लिक करें। सफलतापूर्वक जमा होने पर आपको एक यूनिक एप्लीकेशन सबमिशन कोड प्राप्त होगा। जैसे ही आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा तो आपके पास फिर से एक कोड आएगा, लेकिन ये कौन सा होगा, ये एप्लीकेशन सबमिट होने का कोड होगा जो कि लॉगिन कोड से भिन्न होगा। जो लॉगिन कोड आपको यहाँ से मिला था वो पूरी तरह से इससे अलग होगा। आपको मूल दस्तावेजों की एक सूची भी दिखाई जाएगी जो प्रवेश के समय आपके विद्यालय में द्वारा प्रस्तुत करनी होगी। अब ये तो हो गया आपका फॉर्म भर गया। यहाँ पर फॉर्म भरने के बाद उसमें एक सूची आएगी कि किन किन documents को, किन किन दस्तावेजों को आपको स्कूल में लेकर जाना है जहाँ पर आपका बच्चे का एडमिशन हो जाएगा। तो उसको ध्यान से प्रिंट कर लीजिए और उसको लिख लीजिए और जो भी documents हैं उनको ध्यान से अपने साथ रख लीजिए, जिससे कि आपको एडमिशन का टाइम जब भी लिस्ट बनेगी तो आप उनको स्कूल में दिखा सकें। प्रस्तुत किए जाने वाले दस्तावेजों की सूची को ध्यानपूर्वक लिख लें या उसको प्रिंट कर लें। तो ये दो चरण हैं, फाइव ए और फाइव बी। फाइव है, ए हो गया, बी हो गया। दोनों चरणों के पूरा होने के बाद ही आवेदन प्रक्रिया पूरी होती है। केवल चरण पाँच ए को पूरा करने मात्र से आपका आवेदन केंद्रीय विद्यालय में जमा नहीं होगा। तो इसको ध्यान से देख लीजिए। सबसे पहले आपको जब भी फॉर्म भरने जाएंगे सबसे पहले आपको उसमें रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको कोड मिलेगा, लॉगिन कोड। लॉगिन कोड करने के बाद आपको लॉगिन जब करेंगे उसमें आपको सारी डिटेल भरने के बाद जब तक सब एप्लीकेशन आपका सबमिट नहीं होगा तब तक आपको एप्लीकेशन सबमिट कोड प्राप्त नहीं होगा। और ये जब प्राप्त हो गया तो आपका फॉर्म इस तरह से भर गया, फॉर्म जमा हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा, आपको कुछ जो documents हैं एडमिशन के टाइम उनको दिखाना पड़ेगा, उनको ध्यान से लिख लीजिए। और जब भी आपको लिस्ट, पहली लिस्ट आती है, अगर आपके बच्चे का नाम उसमें आता है तो उसको उन documents को लेकर स्कूल में, विद्यालय में जाना है और आपका फॉर्म सबमिट हो गया होगा और आपका, आपके बच्चे का एडमिशन इसके बेसिस पर हो जाएगा। I hope आप सभी को ये वीडियो समझ में आ गया होगा कि क्या करना है एडमिशन फॉर्म फिल करते टाइम, रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करते टाइम और विद्यालय जाने के टाइम आपको क्या क्या documents ले जाने हैं ये भी उसी में मिल जाएगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आपको ये अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि वो भी इस फॉर्म को जो कल परसों से स्टार्ट होने वाला है उसको अच्छे से भर सकें। और तब तक के लिए गुड लक, thank you.